साथ शिरिकाल जी सारे आनू जे तुसी पंजाब पलिस विच कॉंस्टेवल पारती होना चाहूं देओ ता इस मोग टेस्ट नू जुरूर देओ ए मोग डेस्ट पंजाब नमबर दा है जो थोड़े सलेवस दे कोडिंग बनाया गया है सलेवस दे विच जिनने भी सब्चेक्ट हैं सारे समोग डेस्ट विच कवर किते गया है इस नार थोनू ये पता लगजेगा कि थोड़ी त्यारी की में चल रही है जा जेद उसी त्यारी शुरू नहीं किती तामी तोनू पता लगजेगा कि तोनू कि निकुन ओल जाया अत्य जिस तांदा पेपर आउना है उसता से ये मोग डेस्ट त्यार किता गया है पेपर विच इस तांदा ही कोशन तोनू आउनंगे क्योंकि स्लेवस दे कोडिंग एह टेस्ट है जड़ा हो त्यार किता गया है मैं कॉशन बोलूँगा उप्शन तुसी आप रीड करने है थोड़े समय बाद मैं सही अंसर भी दसुँगा उस तो पहला चैनल नो सब्सक्राइब जरूर कर लो क्योंकि इस चैनल दोते चैनल पंजाब पलिस दे पेपर दी त्यारी बिल्कुल फ्री दे विच्ग टोपिक वाइस करवा रहे है ठीक है पेपर विच थो नूँ इस तरहां दे ही कोशन ओनगे जिस तरहां दे सो नूँ असी करवामागे कला कला टोपिक है जिनने होदे क्वेशन बढ़नेंगे उस तरह दे ही क्वेशन थोनूं करवाए जानगे कंप्यूटर जी के इंगलिश मजाब भी सारे स्विजेक्ट थोड़े कवर करवाए जानगे बिल्कुल फ्रीदे विच बहुत कट चैनल है जो फ्रीदे विच त्यारी करव होदे है पहला फ्रीदे विच पांसात वीडियो पादेंगे उस तो बाद पेड़ कोर शुरू कर देंगे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो फीस नहीं पेगर सकते सो असी किसे भी कैंडिडेट कोड़ों कदे भी कोई भी फीस नहीं लेनी बिल्कुल फ्रीदे विच्च असी एहे सेवा लालो तुसी कुछ भी कहलो कार रहे हैं तुसी भी इस चैनल सब्सक्राइब जरूर करेओ अते हो सके था इस वीडियों देख़ों तो भाज शेर जरूर कर देओ चलो पाशुरू कर देए इस टेस्ट नूँँ फास्ट कोश्चन है पार्त दी समुंदरी ताटर एखा दी लंबाई किन्नी है ओप्शन तुसी आप रीड करो अते अपनी माइंड देविच सही आंसर सुचो एंड विच मुम दस्यों थवाड़े किन्नी आंसर सही होई कमेंटेश कारके सावने जरूर दसना है राइट आंसर है 7516 किलोमेटर ओप्शन ए नेक्स्ट कोश्चन है विटामिन दिखोज किसने किती इसदा सही जबाब है फांक ओप्शन सी नेक्स्ट कोश्चन मीड डे मील जोजना केड़े साल विच शुरू होई जी के देखोशन चल रहे हैं राइट आंसर इसदा ओप्शन डी 1995 बंगला देश दी मुद्रा की है बंगला देश दी करांसी की है सही आंसर है टका ओप्शन ए पटना दा प्राचीन नाम की सी सही उत्तर है पाटली उत्तर ओप्शन बी केड़े देश दा सब्तो लंबा सभिदान है कॉंस्टिटिउशन नार्ट सबंदिस अनू काफी क्वाशन आउने हैं पिपर देविच उसदे क्वाशन भी मैं पाए हैं राइट आंसर है पार्थ ओप्शन सी सभिदान नू अपनावन दी तरीक केड़ी है राइट आंसर है 26 नमंबर 1999 नेक्स्ट गवश्चन है सिवदान दे केड़े लेकसान नू बराबरीदा अधिकार दिन देहन बराबरीदा अधिकार केड़े आर्टिकल विच दिता गया है सभिदान दे केड़ा लेकसान अजादी दा अधिकार दिन दा है राइट आंसर है उप्षण बी उन्नी ते लेके बाई तक सभिदान दा केड़ा लेकसान नू शोशन बरुद्ध अधिकार दिन दा है राइट आंसर है उप्षण बी आर्टिकल तेई एंड चोवी सभिदान दा केड़ा लेकसान नू ता रमदी अजादी दा अधिकार दिन दा है आर्टिकल पच्चीतों अठाई उप्षण सी राइट आंसर हो जेगा आई आर सी टी सी ने हाली विच केड़ी नमी बुकिंग बशेष्था लांच किती है करांट फेर दे कॉशन शुरू हो गे सही आंसर है बुकिंग बसा अप्षण बी राइट आंसर हो जेगा अप्षण बी सथाने के चोड़ा दी केमत विचे चानक तेजी दे कारना केड़े देश ने एक दा के बाद पार्त तो चोड़ा दी दरामद करने शुरू किती है ओप्षण सोड़े समने हैं देख लो सही उप्तर है बेत नाम ओप्षण डी टिप टैमपी जो हाली विचे खवरा मिचे सी किस खेतर नाड सबंदीत है टिप टैमपी किस खेतर नाड सबंदीत है राइट अंसर है वीडियो संजागर्ण ओप्षण बी नेक्स्ट ग्षण किस हाई कोड ने हाली विच ए फैंसला दिता है कि किसे भी रब्दे नाम दी बर्तों कर दिया किसे लेख या लेख दा इस्तियार गैर कनूनी है इस दा राइट अंसर है बंबे हाई कोड ओप्षण बी नेक्स्ट कोश्चन है चाद अब कि चातान पुर्सकार पार्ती राज के इंदर्शाष्ट परदेश दी पहल कदमी है किस पार्ती राज जाके इंदर्शाष्ट परदेश दी है पहल कदमी है राइट आंसर है असाम ओप्षण बी नेक्स्ट कोश्चन हिस्ट्री दे कोश्चन चुरूँ होगे इतिहास दा पिताम मा किसनों कहा जान्दा है सही उत्तर है हीरो डार्स ओप्षण ए पाणी पात्त दी दुजी लडाई किसने जित्ती सी सही जवाब हो जेगा ओप्षण डी अकबर नेक्स्ट कोश्चन है आखरी मुगल मुगल शाशक कौन सी सही उत्तर हो जेगा ओप्षण ए बहदुर्शा जफर पाणी पात्त दी तिजी लडाई कदों होई सी सही उत्तर है स्तारांसो कहाट ओप्षण सी मुनुख दवारा सबतों पहला बरती जानवाड़ी तात केड़ी सी सही जवाब है तामबा ओप्षण ए आसकर अवार लई नामजद पहली फिलम केड़ी है राइट आंसर है ओप्षण सी मदर इंडिया कुच्ची पुड़ी डैश राजदा कलासिकल नाच है सही उत्तर है आंदरा परदेश ओप्षण ए अमरी सरसंदी कदों होई पंजाब हिस्ट्री दे कौशन अठारा सो नौ ओप्षण डी राइट आंसर सतलू जाते ब्यासदा संगम है पंजाब जी के दे कौशन हरीके पत्तन ओप्षण डी राइट आंसर मजूद्धा पंजाब कदों होँ दे बिच आया उन्नी सो शे आट ओप्षण बी राइट आंसर है इस कौशन दा आंसर कुडत्तन शावद दा समानार्थी शावद दसो पंजाबी गरामर जो थोटे स्लेव स्विच दते होया टोपिक्स ओना दे कौशन है राइट आंसर है कोड़ा ओप्षण सी नवीन शावद दा ब्रोधी शावद चुनो राइट आंसर है पुरातन ओप्षण दी शुद्ध शावद जोड चुनो राइट आंसर है ओप्षण दी दूप हैर इस तरह पहेगा शुद्ध मुहावरा चुनो सई जवाब है ओप्षण डी सुत्यां कला जगावनिया पेपर विच बिल्कुल इस तरह दे कौशन दोन देखनों मिलनगे उनों कम्प्यूटर दे कौश्चन शुरू उनने है कम्प्यूटर दा जो थोड़ा सलेव सा है उस दे जिनने भी टोपिक्स है उनना दे मैं कौश्चन एक एक दोदो कौश्चन मैं पाएं है ठीक है सी बेसिक कबोल अते जावा डैश पशामा दिया उदार ना हान राइट अंसर है उच्च पद्री हाई लेवल लेंग्वेजिस वान गिगावाइट बराबर है इक गिगावाइट बराबर है एक जीवी किस दे बराबर है दास्सो चोभी एमबी ओप्शन सी राइट आं सरो जेगा कंप्यूटर डैटा नो स्टोर कारना ते गण्णा कारन लई नंबर सिस्टम दी बारतों कारदा है उसनों डैश केंदे हन सही उत्तर है वाइनरी वाइनरी नंबर सिस्टम दी कंप्यूटर बरतों करता है नेक्स्ट क्वेशन है बीच ओव दा फोलिंग इस नोट एन प्रेटिंग सिस्टम फोर मुबाइल फोन्स मुबाइल फोन अर लेटर तो थोड़े स्लेव स्विच दता हुए है उस दे क्वेशन राइट आंसर है एपल एपल एक ब्रेंड है एहे मुबाइल दा प्रेटिंग सिस्टम नहीं है बाकी एहे तिन्नों प्रेटिंग सिस्टम है बिच वान आफ दा फोलिंग इस नोटन अप्लिकेशन सोफ्टर वैर पैकेज यह विचो केड़ा अप्लिकेशन सोफ्टरवैर पैकेज नहीं है राइट अंसर है रेड हैट लिनिक्स रेड हैट लिनिक्स बिंडो है ठीक है अप्रेंडी सिस्टम है जांक एमेल इस काल्ड जांक एमेल नों की कहन दे है राइट अंसर है जांधय शेंगेल लिनिक्रेंड खियाலज की एमेल काविते यह प्रतबबी नहीं प्रत आप्दर है सब तो ज्यादा पापूलर है सही जवाब है ब्रोजर ओप्शन सी नेक्स्ट कॉस्चन है बिच्च ओव दा फोलिंग इस कोर्यक्ट फोर्मेंट ओफ इमेल अड्रेस इमेल अड्रेस दा सही फोर्मेट केड़ा है ना बिच्चो जल्दी सोचो अंसर राइट अंसर आइस दा ओप्शन बी नेक्स्ट है इडिनोट क्वालिफाई डैस दा जोब इंगली दे कॉस्चन शुरू होगे सही जवाब है फोर्दा जोब ओप्शन ए फाइंड दा क्रेक्ट वर्ड सही वर्ड तुसी चुनना है लेट दे सही स्पहलेंगा है फाइंड ले टी ओप्शन सी वर्ड दसना है तुसी जी मैं बहुते शावदा नहीं था एक शावदा उन्दा पंजाबी दे विच उस तरह एंगली दे विच है इस पूरे संटेंस दी जगा तुसी एक वर्ड दसना है अर एंपडी फोर आल डिसीजिज यहनों पकी कहांगे सही तरह उप्शन सी पैनासिया नेक्स्ट क्वेशन है अन्टोनियम आ गया ब्यूटीफुल दा अन्टोनियम दसना तुसी ब्यूटीफुल दा अन्टोनियम होएगा उप्शन सी सनोनियम आ गया गया कैनी दा सनोनियम दसो सही तरह उप्शन सी कलेबर नेक्स्ट है रीजिनिंग दा क्वेशन आ गया नमबर सीरीज दा एक क्वेशन है तुसी इस नमबर सीरीज नू दसना है क्वेशन मार्क दी जगा की आएगा ए तुसी दसना है कि में एक सीरीज चल रही है इस दा सही जवाब जड़ा है हो की बन दा है ओप्शन डी 81 एक की में बने आओ भी मैं सुन दास दना है सब तो पहला की है 1 1 दा स्केर 1 ठीक है उस तो बाद की है 9 9 की में बने आ 3 दा स्केर 25 की में बने आओ 5 दा स्केर उस तो बाद 49 की में बने आओ 7 दा स्केर एस सीरीज की में चल रही है सब तो पहला 1 दा स्केर उस तो बाद 3 दा स्केर उस तो बाद 5 दा स्केर उस तो बाद 7 दा स्केर ते उस तो बाद 9 दा स्केर नाइन दा स्केर की बने है 81 ठीक है एस सीरीज के में चल रही है 1 दा स्केर 3 दा 5 दा 7 दा 9 दा ते उस्तो बाद 11 दा स्केर 121 ठीक है एस जिनने भी थोड़े even नंबर है सारे दा है स्केर किता होया है वो में है सीरीज चल रही है ठीक है 1, 3, 5, 7, 9 11 सोरी even नंबर नी ओर नंबर है गलती नाण बुल लेगा ओर नंबर दा स्केर है ओर सीरीज है चल रही है नेक्स्ट कॉस्चन इस सीरीज नो भी तुसी दसना है कि में कॉस्चन मार्क दी जगा कि में है सीरीज चल रही है थोड़े सामने है 4, 7, 12, 19, 28 इस दा राइट आंसर है पहला तुसी खुद ट्राई करो वीडियो नो पोस्ट करके खुद ट्राई कार सकते हो राइट आंसर होजेगा 39 एक कि में आया 8 आया है फस्ट टर्म में अपनी 4 है ठीक है 7 कि में बने है 4 प्लस 3 ठीक है उस्तो बाद 12 कि में बने है 7 प्लस 5 ठीक है इस तरह ही सीरीज चल रही है उस्तो बाद 12 प्लस 7 की बने है 19 ठीक है अते उस्तो बाद 19 प्लस 9 की में बने है की बने है 28 अते 28 प्लस 11 ये बने है 39 तो अपने को रांसर हो जान दा है 39 ठीक है इस दे विच भी अपने जडे ओर नंबर है 29 प्लस कर दे जाना है जी मैं सब तो पहला की प्लस करए है थ्री उस्तो बाद 3 तो बाद किड़ा ओर नंबर होंदा है 5 4 even number है उस तो बाद केड़ा 5 तो बाद केड़ा ओर नमबर होंदा है 7 7 तो बाद ओर नमबर केड़ा है 9 9 तो बाद ओर नमबर 11 इस तरह है सीरीज चल रही है ठीक है अमेधा तुसी समझे गए होने इस question नो चलो पाँ नेक्स्ट देख देया नेक्स्ट है एहे अल्फा वाड़ सीरीज है इस तरहां दा क्वेस्चन भी थोनों आना है पिपर दे बिच्च इस दा सही जवाब हो जेगा S एक किमे आया ओभी में थोन दास दा है ए तो बाद की है होन दा है B C उस्तो बाद D ठीक है इस तरहां है सीरीज चल रही है ठीक है दो दो मिस करी आने उस्तो बाद है आई जाने इस तरहां है S अंसर बने आ नेक्स्ट कॉश्चन A and B इंपलाइस A स्केर प्लस B स्केर वाट इस दा वैलियो ओफ जो थोड़े समने है दिखती होई है इस दी दूसी वैलियू दसनी है ठीक है इस दा राइट आंसर में तो में दास दरना है राइट आंसर इस दा बनेगा 436 किस तरह बने है ओभी में तो में दास दरना है सब तो पहला आप इस तरह इना नो लिख लेना है जो यह रखम दिती होई है उस तो बाद आपने इना स्केर कर देना 2 दा स्केर पलस 2 दा स्केर ठीक है इस तरह इसनों सिंप्लिफिकेशन करके दुसी सोल्व करना है उस तो बाद की आपस राएगा 6 गुना 2 दा स्केर कर देना हुदा 4 अथे 4 दा स्केर कर देना हुदा 16 ठीक है सो यह अपने कोड आजेगा 6 20 उस तो बाद 6 दा स्केर पलस 400 सो राइट आँसर आजेगा 400 शक्ति थोड़ा जाथे अक्सप्लेइन करने चोखा हो रहा है मैं थो नो टेलीग्राम ते पूरा अक्सप्लेइन इस दा पे दूँगा सारे यानी टेलीग्राम नो जोईन कर लियो नेक्स्ट क्वेशन है एबरेज ओफ दा फरस्ट फाइव मल्टिपलाईज ओफ नाइन इज जड़े फरस्ट नाइन नाड मल्टिपलाईँ ने नमबर उना दी अपने अवरेज कड़नी है नाइन नो नाड केड़े मल्टिपलाईँ ने नो हो गया ठारा हो गया स्ताई हो गया छत्ती हो गया अते पंताड़ी हो गया पांच तक के करने है फरस्ट फाइव पुछ आएना ने उस्तो बाद इना दा पलस कर देना है पलस करके डिवाइड़ वाए फाइव अपने कोल राइट आंसर आजेगा 27 ठीक है इसनों मैं एक्स्प्लेइन पूरा कर दूँगा अते इस चैनल नो ते आसी फ्रीदे विच त्यारी भी करवा रहे है जे तुसी बदिया त्यारी काना चाओंदे सब्सक्राइब जरूर कर ले हो ते शेर जरूर करे हो मिल दे नेक्स्ट वीडियो विच तान बाद